पांच सौ साल बाद बन रहे हैं, चार राज्योग, तीन राशियों की चमकेगी किस्मत, वैदिक जोतिश के अनुसार ग्रह समयस्मय पर राज्योग का निर्मान करते हैं, जिसका असर पृत्वी और मानव जीवन पर देखने को मिलता है, आपको बता दें कि 16 दिसंबर को धन मेश राशी में स्थित गुरु को नवम दृष्टी से देखेंगे जिससे राजलक्षमन राज्योग बनेगा, इसके अलावा शुक्र ग्रह अपनी ही राशी में रहकर मालव्य राज्योग बना रहे हैं, ऐसे में लगभग 500 साल बाद चार राज्योग एक साथ बनने जा र दौलत की बरसात होगी, चलिए आपको बताते हैं कौन सी हैं वो भाध्यशाली राशी जिन्हें इसका फाइदा मिलने वाला है, मेश राशी मेश राशी के जातकों को चार राज्योग के बनने से फाइदा मिल सकता है, मेश राशी के जातकों की धन दौलत में बढ़ोतरी हो सकती है, सूर्य देव के आशिरवाद से आत्म विश्वास में भी वृध्धी होगी, करियर में तरक्की मिलेगी और धन और सम्मान भी मिले इसके अलावा जो लोग विदेश नौकरी के लिए जाने के इच्छुक है, उनका प्रयास सफल हो सकता है सिन्ह राशी के जातकों के लिए चार राज्योग का बनना बहुत ही लाभदायक हो सकता है, इस समय आपके मानसम्मान में वृध्धी होगी और कार्यक्षेतर में तरक्की मिलने के भी योग बन रहे हैं आने वाले नए साल में प्रमोशन भी मिल सकता है, वक्त आपके अनुकूल है, इसलिए आपको नई नौकरी के अफसर मिल सकते हैं, साथ ही व्यापार और कारोबार के संबंध में यात्रा भी आप कर सकते हैं, जो आपके लिए शुब साबित होगी, इस समय निवेश करना आ आपके लिए फायदे मंद हो सकता है, तुला राशी, चार राज्योग बनने से तुला राशी के जातकों के अच्छे दिन शुरू हो सकते हैं, इस समय आपको कार्यस्थल में मनचाहे परिनाम मिलेंगे और प्रफेशनल लाइफ में तरक्की मिलेगी, साथ ही धन कमाने के न मिलेगा साथ ही आर्थिक स्थिती में भी सुधार देखने को मिल सकता है, इस समय आप सेविंग करने में सफल हो सकते हैं, दोस्तो अगर विडियो पसंद आया हो तो लाइक जरूर करे और ऐसे ही और विडियो देखने के लिए चैनल को सबस्क्राइब जरूर करे, धन्यवा चो हरो तो बसा नहींदी बता क्वरे और विए HOL काप्सितो गने हें लाओ आव साथ झाथने के लाओ झाहर नहीं हो का ताए हैं, इस संह जएईक जर आव, उन्यवार नहीं हो जड़ने के लिएगार बस्छोने करे थाहा हैं, तोसक्तों मिल नहीं होता है, जजएज ख आग